Hello friends, welcome to SEEKHSHA. हमने matter के लास्ट दो क्लासेस में matter के बारे में पढ़ा था, स्टेट्स ऑफ matter के बारे में पढ़ा था। आज की ये हमारी लास्ट क्लास है matter टॉपिक से रिलेटेड, तो आइए शुरू करते हैं। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे change of states of matter, interconversion of states of matter and latent heat के बारे में। So let's begin with the class. Change of state of matter, हमने पढ़ा था matter के तीन स्टेट्स होते हैं, सॉलिड, liquids एंड gases. अभी जो solids, लिक्विड एंड gases है, इनकी जो स्टेट हम इनको चेंज भी कर सकते हैं। मीन्स सॉलिड को liquids में चेंज कर सकते हैं, लिक्विड को gases में चेंज कर सकते हैं, gases को liquids में चेंज कर सकते हैं, liquids को solids में चेंज कर सकते हैं। तो these are all change of state of matter. अब इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करते हैं, ठीक है। अब ये चेंज ऑफ matter जो होता है ये फिजिकल चेंज होता है। फिजिकल मीन्स कि जो इस फॉर्म में हम उसको देख पा रहे हैं सिर्फ वही उसकी फॉर्म चेंज होती है, उसके अंदर की जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं वो चेंज नहीं होती हैं। और ये जो चेंजेस हैं ये रिवर्सिबल होते हैं। मीन्स कि अगर हमने जैसे फॉर एग्जांपल अगर आइस ले लें हम, ठीक है, आप यहाँ पिक में देख पा रहे हैं आप कि ये आइस थी, ये मेल्ट हो गई, ठीक है, किस में चेंज हो गई ये लिक्विड फॉर्म में, यानी कि वाटर फॉर्म में चेंज हो गई, ठीक है। इसी वाटर को अगर हम वापस फ्रीजर में रख दें तो ये वापस जो है वो लिक्विड फॉर्म में सॉरी सॉलिड फॉर्म में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो it means कि जो चेंजेस हैं ये रिवर्सिबल होते हैं, मीन्स कि इनको हम चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट is कि अब ये जो चेंजेस होते हैं बेसिकली दो कंडीशन पे बेस्ड होता है, एडिंग और रिमूविंग एनर्जी, ठीक है। या तो हम इसकी एनर्जी ऐड करके या एनर्जी रिमूव करके, ठीक है। अगर मान लो कि आइस है, आइस को हमने वाटर में चेंज करना है तो हम उसमें एनर्जी या उसमें जो हीट है हम उसमें ऐड करेंगे, ठीक है। तो उससे वो क्या होगा, वो सॉलिड से वो लिक्विड फॉर्म में चेंज हो जाएगा, ठीक है। अगर इस लिक्विड में से हम एनर्जी जो है वो माइनस करते हैं या रिमूव करते हैं, उसको वापस हम फ्रीजर में रख देते हैं तो उसका टेम्परेचर जो है वो कम हो जाएगा, तो वो लिक्विड से सॉलिड फॉर्म में चेंज हो जाएगा। तो मीन्स कि एडिंग और removing energy from matter causes changes in matter, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें कि अब जो वाटर है, water as solid form exist करता है आइस की फॉर्म में, अगर उसका टेम्परेचर 0 डिग्री या उससे बिलो है, ठीक है। अगर टेम्परेचर 0 डिग्री या बिलो है तो जो वाटर है हमेशा आइस की फॉर्म में ही एग्जिस्ट करेगा। अगर वो रूम टेम्परेचर में है, ठीक है, वाटर जो है रूम टेम्परेचर में है तो वो हमेशा लिक्विड की फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। और स्टीम के फॉर्म में कब एग्जिस्ट करेगा, जब उसका टेम्परेचर जो है 100 डिग्री सेल्सियस या उससे अबव चला जाएगा, ठीक है। 0 डिग्री सेल्सियस पे आइस की फॉर्म में, रूम टेम्परेचर में लिक्विड की फॉर्म में, एंड 100 डिग्री सेल्सियस से अबव अगर टेम्परेचर चला जाए तो वो gas फॉर्म में यानी कि स्टीम फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। अब इसमें बहुत सारे चेंजेस होते हैं, change of states of matter है जिसके बारे में अब हम आगे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला change of state of matter is melting.
फ्रीजिंग, ठीक है। फ्रीजिंग क्या होता है कि जिस प्रोसेस में हम liquids को solids में चेंज कर देते हैं, किसको? liquids को हमने सॉलिड फॉर्म में चेंज किया, that process is called as freezing. And freezing is reverse of melting. Melting का ऑपोजिट है। मेल्टिंग में क्या था, liquids को हम solids में चेंज कर रहे हैं, फ्रीजिंग में हम solids को liquids में चेंज कर रहे हैं, ठीक है। जैसे आइस है, ठीक है, आइस कैसे चेंज कर सकते हैं हम, ठीक है, लिक्विड को यानी कि वाटर को हमने फ्रीजर में रखा तो ये किस में चेंज हो जाती है, आइस फॉर्म में चेंज हो जाती है, liquids चेंजेस टू solids, ठीक है। और फ्रीजिंग का मतलब सॉलिडिफिकेशन भी होता है क्योंकि हम इसको solids में चेंज कर रहे होते हैं, तो फ्रीजिंग ऑल्सो मीन्स सॉलिडिफिकेशन, ठीक है ना। जब वाटर है आइस में चेंज होता है तो उसका स्टेट जो है वो चेंज हो जाता है, लिक्विड स्टेट से वो सॉलिड स्टेट में चेंज हो जाता है, तो that is freezing. Next हमारे पास है बॉइलिंग।
बॉइलिंग। बॉइलिंग क्या होती है बेसिकली, कोई भी हम लिक्विड सब्सटेंस को जब हम हीट अप करके उसको हम गैशियस फॉर्म में चेंज कर देते हैं, ठीक है, किसी भी लिक्विड को हीट अप करके हम उसको गैशियस फॉर्म में चेंज कर देते हैं, that is known as boiling. ठीक है, the process in which a liquid melts and changes into gas is called boiling. ठीक है, और जिस टेम्परेचर पे कोई भी सब्सटेंस जब गैशियस फॉर्म में चेंज हो जाता है तो उस टेम्परेचर को बोलते हैं boiling point of the liquid, boiling point of the liquid. ठीक है, अब फॉर एग्जांपल अब देखिए जैसे वाटर है, वाटर को अगर हम हीट अप कर रहे हैं, ठीक है, जब तक उसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, उसके बाद जो होगा जो लिक्विड है वो गैसेस फॉर्म में चेंज होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, जैसे अब ये एग्जाम्पल देखिए वेसल है, इसको बर्नर पे रखा हुआ है, जैसे जैसे इसका टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस तक रीच हो जाएगा ये हीटअप होना शुरू हो जाएगा और ये धीरे धीरे जो है वो स्टीम फॉर्म में या गैसेस फॉर्म में चेंज होना शुरू हो जाएगा। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं बॉइलिंग। ठीक है, तो वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट है that is 100 degree Celsius और हमने इसका मेल्टिंग पॉइंट पढ़ा था that was 0 degree Celsius. ठीक, अब जो बॉइलिंग पॉइंट पे क्या होता है कि जो लिक्विड चेंज है, जो स्टेट है वो किस में चेंज हो जाती है, गैशियस स्टेट में चेंज हो जाती है, that is boiling. ठीक है, बॉइलिंग का अब नेक्स्ट आता है condensation. Condensation is basically opposite of boiling. Boiling में हमने लिक्विड को गैशियस फॉर्म में चेंज किया था, कंडेंसेशन में हम वापस गैशियस को लिक्विड फॉर्म में चेंज कर देते हैं। ठीक है, तो condensation is reverse of boiling. ठीक है, process of changing of gas to liquid by cooling is called condensation. ठीक है, जैसे आप यहाँ पे पिक्चर देख रहे हैं, ठीक है, ये कोई बॉटल है, जैसे फॉर आप घर में भी अगर फ्रीजर से या फ्रिज से कोई भी बॉटल बाहर निकाल के रखते हैं तो आप थोड़े टाइम बाद देखते हैं कि जो बॉटल है उसके साइड्स पे थोड़े थोड़े वाटर ड्रॉपलेट्स आ गए। तो ऐसा क्यों होता है? ठीक है, जो gases होती है, ठीक है, एयर में gases होती है, उसमें वेपर्स भी होते हैं, जो वेपर्स जो हैं वो बॉटल के जब कॉन्टैक्ट में आते हैं तो उनका जो टेम्परेचर है वो कम होना शुरू हो जाता है। ठीक है, जैसे जैसे उसका टेम्परेचर कम होना शुरू होगा वो वैसे वैसे ही टाइनी जो है वाटर ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में चेंज होना शुरू हो जाते हैं। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं condensation. Next is condensation of steam. इसमें क्या होता है कि जब स्टीम है वो वाटर में चेंज हो जाती है ऑन कूलिंग। ठीक है, स्टीम को हमने जब वाटर में चेंज किया कूल करने पे, that is condensation of steam. ठीक है, next that we have is sublimation. Sublimation क्या होता है? ठीक है, अभी हमने पीछे पढ़ा था कि जो पहले solids हैं, ठीक है, जैसे आइस है that is solid form of matter, ये पहले लिक्विड में चेंज होता है यानी कि वाटर में, उसके बाद ये गैशियस फॉर्म में चेंज होता है। ठीक है, हीट करने पे वो गैशियस फॉर्म में चेंज हो जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे सब्सटेंसेस भी होते हैं जो डायरेक्टली सॉलिड से gases फॉर्म में चेंज हो जाते हैं या gases से वो डायरेक्टली सॉलिड फॉर्म में चेंज हो जाते हैं विदाउट अंडरगोइंग लिक्विड फॉर्म, वो लिक्विड फॉर्म में आते ही नहीं हैं। तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, सब्लिमेशन। ठीक है, अब सब्लिमेशन के बाद जैसे सॉलिड जो है, जो वेपर्स कूल होके सॉलिड फॉर्म में चेंज हो जाते हैं तो उसको, उस सॉलिड को बोलते हैं सब्लिमेट। जैसे फॉर एग्जांपल ड्राई आइस, ठीक है, ये ड्राई आइस है। ठीक है, ये जो कार्बन डाइऑक्साइड gas है उसको सॉलिडिफाई करके, उसको प्रेशराइज करके हम ड्राई आइस में चेंज कर सकते हैं। तो इस प्रोसेस होता है सब्लिमेशन। ये लिक्विड फॉर्म में नहीं आता, डायरेक्टली गैसेस से सॉलिड फॉर्म में चेंज हो जाता है। ठीक है, इसके और भी एग्जाम्पल हैं, जैसे कैम्फर है, नेप्थलीन बॉल्स हैं, ammonium chloride, these are all example of sublimates. ये डायरेक्टली सॉलिड से गैशियस फॉर्म में चेंज हो जाता है without undergoing liquid form. Next that we have is evaporation. Evaporation में क्या होता है कि एक लिक्विड जो है वेपर फॉर्म में चेंज हो जाते हैं तो it is said to evaporate. और जिस प्रोसेस में एक लिक्विड जो है वो वेपर फॉर्म में चेंज हो रहा है before reaching its boiling point, यानी कि वो बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंचता भी नहीं है, उससे पहले ही वो वेपर फॉर्म में चेंज होना शुरू हो जाता है, तो उस प्रोसेस को बोलते हैं इवेपोरेशन। ठीक है, अब जैसे यहाँ पे एक वेसल है, ठीक है, इसको हीट अप किया जा रहा है तो ये वेपर फॉर्म में चेंज हो जाएगा। पानी है, अभी हमने पीछे पढ़ा था कि उसका बॉइलिंग पॉइंट कितना होता है, 100 डिग्री सेल्सियस। वो 100 डिग्री सेल्सियस रीच नहीं करता है, उससे पहले ही वो वेपर फॉर्म में चेंज होना शुरू हो जाता है। ठीक है, तो इस प्रोसेस को बोलते हैं इवेपोरेशन। ठीक है, अब इवेपोरेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसको लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन वो है वो सप्लाई किया जाए। ठीक है, लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन के बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, अभी बस इतना जान लीजिए, जब भी एक सब्सटेंस को उसका स्टेट चेंज करना होता है, यानी कि लिक्विड से वेपर फॉर्म में चेंज करना होता है, तो उसे लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन जो है वो सप्लाई करनी पड़ती है। उसके बिना कोई भी लिक्विड जो है वो वेपर फॉर्म में चेंज नहीं होता है। ठीक है, तो अब नेक्स्ट इसमें यह है कि इवेपोरेशन के लिए चार फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, यानी कि इवेपोरेशन चार मेन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। First is temperature. ठीक है, जैसे जैसे जितना टेम्परेचर इंक्रीज होगा उतना ही इवेपोरेशन जो है वो फास्टर होगा। ठीक है, जैसे वेसल है, अब वेसल में हम जितना उसको टेम्परेचर यानी कि जितना हम उसको हीट अप करेंगे उतना ही उसका जो वेपर फॉर्म है वो फास्टन हो जाएगा, यानी कि उतना ही उसका इवेपोरेशन रेट जो है वो फास्टर हो जाएगा। तो मीन्स इसमें डायरेक्ट रिलेशन है, higher the temperature higher will be evaporation. ठीक है, नेक्स्ट इसमें है surface area. Surface area means कि जितना बड़ा एरिया है उतना ही ज़्यादा इवेपोरेशन फास्ट हो जाएगी। ठीक है, मैं एक कॉमन एग्जांपल लेके समझाती हूँ। जैसे क्लोथ्स हैं, क्लोथ्स को आप बिल्कुल अच्छे से स्प्रेड करके सुखाने के लिए रखते हैं, ठीक है, जितना जो कपड़ा है वो अच्छे से स्प्रेड होगा उतना ही वो जल्दी इवेपोरेट होगा। और रादर देन अगर उसको क्रम्बल फॉर्म में, बिल्कुल एक क्रम्बल फॉर्म में उसको अगर सुखाने के लिए रखा है तो उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। ठीक है, तो मीन्स जितना बड़ा उसका सरफेस एरिया होगा उतना ही इवेपोरेशन रेट जो है हायर होगा। It means जो सरफेस एरिया और इवेपोरेशन है उसमें भी डायरेक्ट रिलेशन है। Higher the surface area higher will be the evaporation. Next is humidity. Humidity क्या होती है? ह्यूमिडिटी is basically कि एक प्रेजेंट टाइम में एयर में कितना मॉइस्चर है। ठीक है, that is humidity, कि हवा में कितना मॉइस्चर है वो ह्यूमिडिटी होता है। ठीक है, अब ह्यूमिडिटी और इवेपोरेशन का इनवर्स रिलेशन है। जितनी ज़्यादा ह्यूमिडिटी होगी उतना ही कम जो है वो इवेपोरेशन होगा। जैसे मान लो कि रेनी सीजन में ऑलरेडी एयर में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है तो जो वाटर है वो सरफेस से इवेपोरेट नहीं हो पाता है, because air में ऑलरेडी इतना मॉइस्चर होता है कि वो और मॉइस्चर को होल्ड नहीं कर पाता है। तो ह्यूमिडिटी और इवेपोरेशन में इनवर्स रिलेशन होता है। ठीक है, नेक्स्ट जो इसमें है वो है विंड स्पीड, यानी कि कितनी तेज़ी से हवा चल रही है। अब इसमें भी डायरेक्ट रिलेशन होता है, जितनी ज़्यादा विंड स्पीड होएगी उतना ही ज़्यादा इवेपोरेशन का रेट होगा, यानी कि जितनी ज़्यादा तेज़ी से विंड जाएगी वो उतनी ही तेज़ी से जो पानी है या कुछ भी चीज़ है उसको अपने साथ इवेपोरेट करके ले जाती है। तो इसमें भी डायरेक्ट रिलेशन होता है। तो that's it for evaporation. अब हम आगे करते हैं। नेक्स्ट, अब अभी हमने जितना भी स्टेट्स के बारे में पढ़ा है, चेंज ऑफ स्टेट्स, अब एक बार उसकी रिवीजन कर लेते हैं। ठीक है, ये एक डायग्राम से रिप्रेजेंट किया गया है। सबसे पहले gases है। Gases को जब हम solids फॉर्म में चेंज कर देते हैं डायरेक्टली, gases जो है डायरेक्टली solids फॉर्म में चेंज जा रही है, that is known as sublimation. ठीक है, इसका रिवर्स भी, solids जो gases फॉर्म में चेंज हो रही है without undergoing liquid form, that is also known as sublimation. Next है जब gases जो हैं वो liquids फॉर्म में चेंज हो रही है, ठीक है, that is known as condensation. अब liquids जब gases फॉर्म में चेंज होते हैं that is known as boiling. जब solids लिक्विड में चेंज हो रहे हैं that is melting, and liquids जब solids में चेंज हो रहे हैं that is known as freezing. तो ये डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन था जो अभी हमने इंटरकन्वर्जन पढ़ी है। ठीक है, नेक्स्ट, अब हमने जो लेटेंट हीट और वेपराइजेशन टॉपिक हमने छोड़ा था, अब आगे उसको कंटिन्यू करते हैं कि लेटेंट हीट क्या होती है। अभी हमने पढ़ा था कि एक सब्सटेंस को हम उसका स्टेट जो है वो चेंज कर सकते हैं, सॉलिड से लिक्विड से लिक्विड से gases फॉर्म में हम उसे चेंज कर सकते हैं। तो उस चेंज के लिए कुछ हमें हीट एनर्जी उसको प्रोवाइड करनी पड़ती है, तो उस हीट एनर्जी को बोलते हैं latent heat. The heat energy which has to be supplied To change the state liquid से सॉलिड से सॉलिड से gases, तो जब भी हमने उसका स्टेट चेंज करना होता है, कुछ हीट एनर्जी सप्लाई करनी होती है, तो उस एनर्जी को बोलते हैं लेटेंट हीट। और बेसिकली जो लेटेंट का मतलब होता है हिडन, ठीक है। हिडन मीन्स कि वो जो हीट होती है वो हिडन होती है, हमें एज सच दिखाई नहीं देती है, और उससे वो उसका टेम्परेचर, जो सब्सटेंस है उसका टेम्परेचर पे कोई इफेक्ट नहीं होता है, वो उसका टेम्परेचर राइज नहीं करती है। जैसे सॉलिड है, आइस है, ठीक है, ठीक है, आइस को अगर कुछ हीट करेंगे, उसको रूम टेम्परेचर पर रखेंगे तो वो लिक्विड फॉर्म में चेंज जाता है। तो ये जो हीट एब्जॉर्ब करता है आसपास से, जो ये हीट एब्जॉर्ब करता है वो उसको लिक्विड फॉर्म में चेंज करने में हेल्प करती है, लेकिन उससे जो आइस है उसका टेम्परेचर राइज नहीं होता है। तो it means कि जो लेटेंट हीट होती है ये हिडन होती है, ये छिपी हुई हीट होती है, जिससे इसका टेम्परेचर राइज नहीं होता है सब्सटेंस का, ठीक है। और जो लेटेंट हीट हमेशा सप्लाई करनी होती है, अगर कोई भी सब्सटेंस का हमने स्टेट चेंज करना है तो उसको लेटेंट हीट सप्लाई करनी ही करनी पड़ती है। विदाउट लेटेंट हीट उसका जो स्टेट है वो चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब जो लेटेंट हीट है इसके भी दो टाइप्स होते हैं, latent heat of fusion and latent heat of vaporization. इसके बारे में हम पढ़ते हैं अभी आगे, ठीक है। Types of latent heat, first is latent heat of fusion, ठीक है। इसका it means कि जब फ्यूजन हमने पीछे पढ़ा था, जब हम solids को लिक्विड में चेंज करते हैं उस प्रोसेस को मेल्टिंग या फ्यूजन बोलते हैं, ठीक है। तो जो solids को लिक्विड फॉर्म में चेंज करने के लिए जो हीट चाहिए होती है, उसे हीट प्रोवाइड करनी होती है, that is latent heat of fusion, ठीक है। इसमें इसको लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग भी बोलते हैं, क्योंकि फ्यूजन को मेल्टिंग बोलते हैं तो इसे हम लेटेंट हीट ऑफ मेल्टिंग भी बोल सकते हैं। अब इसका एक एग्जांपल है कि latent heat of fusion of ice. It means कि अगर 1 किलोग्राम ऑफ आइस को हमने मेल्ट करना है तो उसको हमें 3.3 into 10⁵ जो है इतनी अमाउंट ऑफ लेटेंट हीट उसको प्रोवाइड करनी पड़ेगी 1 किलोग्राम ऑफ आइस को मेल्ट करने के लिए, ठीक है। तो that was latent heat of fusion. Next is latent heat of vaporization. इसमें क्या होता है कि अगर जो लिक्विड को वेपर स्टेट में चेंज करने के लिए जो हीट चाहिए होती है, ठीक है, liquids को हम वेपर स्टेट में चेंज कर सकते हैं, उसे बॉइलिंग बोलते हैं, ठीक है, उसके लिए जो हीट रिक्वायर्ड होती है तो that is latent heat of vaporization, ठीक है। अब इसमें है कि अगर हमने एक आइस को, ठीक है, लेटेंट अगर आइस को हमने वेपर्स फॉर्म में चेंज करना है तो उसके लिए हमें इतनी अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो सप्लाई करनी पड़ेगी, इतनी अमाउंट ऑफ लेटेंट हीट उसे सप्लाई करनी पड़ेगी वेपर फॉर्म में चेंज होने के लिए, ठीक है। तो आज का हमारा टॉपिक यहीं तक था। इसके साथ हमारा जो matter चैप्टर है वो भी कंप्लीट होता है। अब आगे हम कुछ रिव्यू क्वेश्चंस करते हैं।
Review question करने से पहले प्लीज़ आप एक बार हमारी वेबसाइट पर ज़रूर विजिट कीजिए, वहाँ पे बहुत सारे MCQ packages हैं जो आपको एग्जाम में बहुत हेल्प कर सकते हैं। So do visit our site and उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड अगर आपको कोई भी क्वेरी है, कोई भी सजेशन देना चाहते हैं तो प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। एंड रिव्यू क्वेश्चन करते टाइम प्लीज़ वीडियो को पॉज करके आंसर खुद करने की कोशिश कीजिएगा, जिससे आपको पता चलेगा कि आपको क्लास में कुछ समझ में आया है कि नहीं आया। तो let's begin with a review question. हमारा question number, the heat required to convert a solid into liquid state is called. जो हीट एक सॉलिड से लिक्विड फॉर्म में चेंज करने के लिए चाहिए होती है उसे क्या बोलते हैं? Latent heat, freezing, latent heat of fusion या latent heat of vaporization. Yes, the answer is latent heat of fusion. Next, the process of a liquid changing into water vapors even below its boiling point is called humidity, boiling, condensation या evaporation. Yes, the answer is evaporation. The process by which solid changes directly into vapor state is called. ठीक है, solids जो है डायरेक्टली वेपर स्टेट में चेंज हो रहे हैं विदाउट अंडरगोइंग लिक्विड स्टेट, तो उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? कंडेंसेशन, सब्लिमेशन, इवेपोरेशन या melting. That process is called, yes, sublimation. ठीक है, so last question is, under normal pressure water exists as solid form in the form of ice at what temperature? Normal pressure में जो वाटर है सॉलिड फॉर्म में आइस में एग्जिस्ट करते हैं कितने टेम्परेचर पे? रूम टेम्परेचर पे, 100 degree Celsius, above boiling point या 0 degree Celsius? Yes, the answer is 0 degree Celsius. Thank you for watching.